आज की मोटिवेशन वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं पागलपन। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel wigiwaga concept में। फ्रेंड्स, आपको हमारे चैनल पर एजुकेशन के साथ motivational video मिलती रहती है, क्योंकि किसी भी कामयाबी के लिए यानी कि कोई भी गोल अचीव करने के लिए आपको मोटिवेट रहना बहुत ज़रूरी है। आज की मोटिवेशन वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं पागलपन। दोस्तों जी हाँ, आपने सही सुना, पागलपन। किसी भी चीज को अचीव करने के लिए दोस्तों, किसी भी चीज को, कोई भी, चाहे वो इंसान हो, प्यार हो, कोई गोल्स हो, कोई भी चीज है, अमीरी हो, कोई भी चीज है अचीव करने के लिए उसके प्रति पागलपन होना बहुत जरूरी है। बिना किसी चीज के पागलपन के या उसकी दीवानगी के बिना या उसमें खोए बिना आप उस चीज को प्राप्त नहीं कर सकते। सो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की इस जरूरत की जो कहानी है, जरूरत से रिलेटेड जो हमारी किसी भी चीज को, किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जरूरत यानी कि पागलपन होना बहुत जरूरी है। एक कहानी है छोटी सी, तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छी है, आपको अच्छी लगेगी और यूजफुल है आपके लिए। तो दोस्तों कहानी है एक लड़के की। जी हाँ, लड़का, एक ऐसा लड़का, गरीब लड़का जिसमें अमीर बनने की इच्छा थी। अपने गुरु के पास गया, कहता है गुरुजी मुझे अमीर बनना है, क्या आप मेरा मार्गदर्शन करोगे? यह सुनकर गुरु के मन में सवाल आया, उसने पूछा क्या तुम सच में अमीर बनना चाहते हो? उसने कहा जी हाँ गुरुजी, मैं अमीर बनना चाहता हूँ। गुरु ने फिर से दोबारा से सवाल पूछा, क्या तुम सच में अमीर बनना चाहते हो? सच में तुम्हारी इच्छा है अमीर बनने की? लड़के ने फिर से जवाब दिया, जी हाँ गुरुजी, तभी तो मैं आपके पास आया हूँ। तीसरी बार फिर से गुरु ने पूछा, क्या सचमुच तुम्हें अमीर बनने की इच्छा है? तुम सचमुच अमीर बनना चाहते हो? तो लड़के ने फिर से जवाब दिया, जी सर, इसीलिए तो मैं आपके पास आया हूँ। तो इसी तरह गुरुजी ने कहा ठीक है, मन में दृढ़ता है, चलो आ जाओ मेरे पीछे पीछे। गुरु आगे आगे, शिष्य लड़का पीछे पीछे, दोनों चल पड़ते हैं। गुरु ने कहा रुको, नदी में चलो। गुरु आगे आगे, शिष्य लड़का वो पीछे पीछे चलते गए। आधी नदी में आने के बाद जब गुरुजी खड़े हो गए, लड़का भी आकर खड़ा हो गया, तो गुरुजी ने क्या किया, उस लड़के का सिर दबोचा और उसको नीचे पानी में, पानी के अंदर डुबो दिया। लड़के ने थोड़ी देर रुका, प्रेशर लगाया ऊपर आने के लिए, गुरु ने और प्रेशर लगा के उसको नीचे दबाया। तो इस तरह से वो ज्यादा देर तक रुक नहीं पाया लड़का, यानी कि प्रेशर लगा के वो बाहर निकल आया। तो अब वहां से निकले, ये घटना हुई, उसके बाद गुरुजी आगे आगे, शिष्य वो लड़का पीछे पीछे चलता गया। गुरुजी ने कहा चलो मेरे घर चलते हैं। अब लड़का डर चुका था, सहम चुका था, क्योंकि जिसके साथ जो वो घटना हुई है वो वो चीज तो वही फील कर सकता है। अब डर चुका था वो कि पता नहीं अब आगे क्या होगा, आगे कौन सा टास्क देंगे गुरुजी। हैरान था वो, डरा हुआ था, घबराया हुआ था, यार मैं तो फंस गया लगता है मुझे। तो घर गए, बैठे गुरुजी, लड़के को बिठाया और एक बात कही, हाँ तुम जरूर अमीर बन सकते हो क्योंकि लोग ही अमीर बनते हैं, तो लेकिन ये एक बात ध्यान रखना। तो गुरुजी ने मुस्कुराते हुए शिष्य को कहा, लड़के को कहा, हाँ बच्चे तुम जरूर अमीर बन सकते हो क्योंकि लोग ही अमीर बनते हैं, तुम कल से ज्वाइन कर सकते हो, कल से मेरे पास आ सकते हो, लेकिन शर्त एक होनी चाहिए कि जितनी तीव्र इच्छा तुम्हारी पानी से निकलने की थी, जितनी पागलपंती तुम्हें पानी से निकलने की थी, उतनी तीव्र इच्छा, उतनी पागलपंती अब अमीर बनने की होनी चाहिए। एक ही शर्त है, कल तभी आना जब ये तीव्र इच्छा हो तुम्हारी। सो लड़का गया, घर चला गया। इसी के साथ अब लड़के की इच्छा थी, लगातार आता रहा और एक दिन वो सक्सेस हो गया। सो दोस्तों, कहानी का अंत यही होता है और कहानी से सीख भी यही मिलती है कि आपको अगर अचीव करना है, कुछ गोल्स अचीव करने हैं, सक्सेस प्राप्त करनी है, अमीर बनना है, तो उस अमीरी के लिए आपके मन में एक, या उस लक्ष्य के लिए आपके मन में एक तीव्र इच्छा होनी चाहिए, पागलपंती होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं दिखाई देना चाहिए। जिस तरह से वो शिष्य कामयाब हुआ, अमीर बना, सक्सेस हुआ, इसी तरह से आप भी अपने लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ मैं अंत करूंगी अपनी इस स्पीच का, अपने इस वीडियो का, कि आप भी अपने अंदर अपने गोल्स अचीव करने के लिए, सक्सेस होने के लिए, अमीर बनने के लिए आप भी अपने अंदर वो पागलपंती लाएंगे और एक दिन जरूर कामयाब होंगे। Thank you so much.